Hello, good morning, good evening, good afternoon दोस्तों। J P O video channel presents burning issues, burning issues जाने ज्वलंत मुद्दे। Fixing fixing fixing, पहले Cricket में fixing, अब वोटों में fixing. Fixing का मुद्दा बहुत ही चर्चा में रहा है दोस्तों। हमने जनरली Cricket में fixing की बात सुनी है, लेकिन बड़ी अजीब और आश्चर्य करने वाली बात है दोस्तों कि वोटों में fixing, वोटों में fixing का पुराना मुद्दा भी पुराना है दोस्तों, किंतु वोटों की fixing के लिए सोशल मीडिया को माध्यम बनाना बहुत ही इंटरेस्टिंग हो जाता है दोस्तों। यह बहुत ही इंटरेस्टिंग विषय है दोस्तों, और वो भी इंटरेस्टिंग ज़्यादा अधिक तब बनता है जब कांग्रेस के अध्यक्ष राजीव गांधी द्वारा सोशल मीडिया को वोटों के लिए पूर्व में ही पूर्व निर्धारित fixing का मामला किया जाता है दोस्तों। आखिर देश के सर्वोच्च नेता, विपक्ष के नेता कांग्रेस अध्यक्ष राजीव गांधी द्वारा यह बात सामने आई है दोस्तों। इसीलिए यह टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग और जानने लायक, देखने लायक बन जाता है दोस्तों। Fixing विषय पहले अज्ञात था दोस्तों, किंतु मुझे याद है दोस्तों कि वर्ल्ड कप में अजहरुद्दीन की कप्तानी में श्रीलंका में सेमीफाइनल था, जब इंडिया ने टॉस जीता। टॉस जीतकर पहले बैटिंग लेनी थी, किंतु अजहरुद्दीन ने पहले फील्डिंग को चुना दोस्तों। तो अधिकतर Cricket के जानकार लोग हैरान रह गए, क्योंकि समय के दौरान उस समय के दौरान इंडिया पहले बैटिंग लेकर सारे मैच जीत जाता था और विरोधी टीम को टारगेट दिया जाता था। ऐसे में भारत की जीत पक्की हुआ करती थी, लेकिन अजहर ने वहां उल्टा फैसला लिया दोस्तों। उन्होंने फील्डिंग चुनी और भारत वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में हार गया। आई सी सी ने कारणों की जांच करवाई तो fixing का घोटाला सामने आया दोस्तों। दोस्तों, राजनीतिक वोटों की fixing से पहले हम Cricket की fixing के बारे में जान ले तो बेहतर होगा दोस्तों। दोस्तों, पहले हम ये जानते हैं कि fixing होती क्या है।
और इसका क्या प्रभाव, क्या परिणाम, इनके इसके परिणामों पर क्या प्रभाव पड़ता है। fixing एक पूर्व निर्धारित परिणाम देने वाला देने वाला एक समझौता होता है जो या तो आंशिक रिजल्ट दर्शाता है या पूरे मैच के लिए खेला जाता है दोस्तों। यानी आपको मैच आधे में ही जीतना है या हारना है, या फिर पूरा मैच खेलकर ही हारना या जीतना है। यह समझौता करोड़ों रुपए की शर्त पर हो सकता है दोस्तों। fixing खेल के किसी भी हिस्से में किसी भी हिस्से पर की जा सकती है, जैसे टॉस टॉस जीतना, टॉस जीत गए तो पहले क्या लेना है, बैटिंग लेनी है या बॉलिंग लेनी है। इससे टीम की लय और ताल बनाने या तोड़ने के इस्तेमाल के लिए किया जा जा सकता है, जैसा कि अजहरुद्दीन ने किया था दोस्तों। दूसरा दोस्तों, नो बॉल या वाइड बॉल पर fixing. अंपायर भी इसमें इन्वॉल्व हो सकता है दोस्तों, किंतु यह अधिकतर बॉलर पर ही डिपेंड है। इसमें बॉलर करोड़ों रुपयों के लिए बॉल को नो बॉल या वाइड बॉल में बदल देता है दोस्तों, जैसा कि श्रीसंत ने किया था। तीसरा, चौका और छक्कों पर भी fixing हो जाती है दोस्तों। इतने रुपयों का एक चौका और इतने रुपयों का एक छक्का, कई तरीके हैं दोस्तों। अच्छा, अब देखिए चौथा, आउट होना या न होना और कितनी देर तक क्रीज पर बने रहना, तेज खेलना है, धीरे खेलना है, खेलना है या नहीं खेलना है, ये सब पूर्व निर्धारित कर लिया जाता है दोस्तों। रन रन आउट होना, इस पर भी fixing हो सकती है दोस्तों। मैदान के बाहर ही तय हो जाता है कि तू चल मैं आया। तो इस तरह से fixing किसी भी तरह के मैच में हो सकती है दोस्तों। वनडे मैच में, टेस्ट मैच में, I P L जैसी प्रतियोगिताओं में, ट्वेंटी ट्वेंटी में और घरेलू इंटरनेशनल या क्षेत्रीय मैचों में, किसी भी मैच में fixing हो सकती है। I P L में जरा यह अपवाद हो सकता है दोस्तों, क्योंकि I P L जैसे कंटेस्ट में प्लेयर को पहले ही खरीद लिया जाता है। हमारे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटरों पर fixing के कई आरोप लगे हैं दोस्तों और उन्हें पनिशमेंट भी मिल, मिला है। आइए देखते हैं। देखिए, पाकिस्तान के मोहम्मद आमिर पाँच वर्ष का बैन, सलमान भट्ट दस वर्ष का बैन, मोहम्मद आसिफ सात वर्ष का बैन।
और भारत भारत में देखिए, भारत के हैं भारत के भी कई नामी खिलाड़ी जो fixing में, जिन पर fixing के आरोप लगे हैं, उनमें मुख्य हैं Ankit Chauhan, spot fixing batsman थे दोस्तों। श्रीसंत श्रीसंत पर ताउम्र प्रतिबंध, अजीत चंडीला स्पॉट fixing का और अरेस्ट किए गए। गुरुनाथ मयप्पन, अजय शर्मा, अजय जडेजा, शेरजिल खान और अजहरुद्दीन जैसे अंतर्राष्ट्रीय प्लेयरों पर fixing के आरोप लगे दोस्तों। विदेशी में साउथ अफ्रीका के हैंसी क्रोनी, अल्विरो पीटरसन दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार सत्रह पर ताउम्र बैन लगा दोस्तों। ऑस्ट्रेलिया के शेन वार्न और मार्क वा पर भी fixing के आरोप लगे दोस्तों, उन पर जुर्माना लगा। न्यूजीलैंड के केरन विंसेंट पर fixing के आरोप लगे और उनके स्थान पर ब्रेंडन मैकुलम दो हज़ार ग्यारह को कप्तान बनाया गया। तो इस तरह से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटरों पर बहुत ही बैन और प्रतिबंध लगे हैं लगे थे दोस्तों। लेकिन अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला जो सोशल मीडिया में एंटर कर गया है, वो भी बड़े राष्ट्रीय हित के बड़े राष्ट्रीय हित स्तर के नेताओं के थ्रू। देखिए दोस्तों, आरोप प्रत्यारोपों का दौर चल रहा है। कांग्रेस बीजेपी पर आरोप लगाती है और बीजेपी कांग्रेस पर आरोप लगा रही है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ऐसी fixing अब राजनीति में आना बहुत ही रुचिकर और इंटरेस्टेड या लोगों के जानने लायक बातें हैं दोस्तों। यानी चुनाव में जीतने के लिए अपने वोटरों को पहले ही फिक्स कर ले और फिक्स करने वाले का नया तरीका अब मीडिया द्वारा जो चल रहा है सोशल नेटवर्क मीडिया में, फेसबुक इसका इम्पोर्टेंट पॉइंट बना है दोस्तों। फेसबुक पर बीजेपी ने आरोप लगाया है कि उसने पाँच करोड़ यूजर्स का कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी को पहले ही उपलब्ध करा दिए हैं। बीजेपी का राहुल गांधी पर आरोप है कि उनको फेसबुक पर अकाउंट की प्रोफाइल में पाँच करोड़ यूजर्स के data data service company Cambridge Analytica analitika के द्वारा वोटों के लिए डाल लिए हैं, जिससे उनकी निजी जानकारियां सम्मिलित है। इन निजी जानकारियों के आधार पर राहुल गांधी ने दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव के लिए वोटर तय कर लिए हैं दोस्तों।
दोस्तों, BJP का यह आरोप सत्य लगता है, क्योंकि तर्क यह है कि cambridge analitika company के हेड ऑफिस से जो जो कि इंग्लैंड में है, ने आरोप की सत्यता की जांच कराई, जिसमें वह कंपनी दोषी पाई गई है। इसी आधार पर इस कंपनी के सीईओ अलेक्जेंडर निक्स को सस्पेंड कर दिया गया है। दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में भी इस कंपनी पर डाटा हैकिंग और वोटरों को ट्रैक करने के आरोप लगे थे दोस्तों, जो वास्तविक सत्य और सच निकले हैं। दोस्तों दोस्तों भारत के कानून मंत्री श्री रविशंकर प्रसाद ने फेसबुक को चेतावनी दी है कि फेसबुक लोगों के विचारों को आदान प्रदान करने का एक सामाजिक माध्यम है। यदि इसका दुरुपयोग किया गया तो फेसबुक पर कार्यवाही की जाएगी। दोस्तों, इस धमकी से फेसबुक संस्थापक मार्क जकरबर्ग के लिए भी परेशानी खड़ी कर दी है। और अब देखते हैं मार्क जकरबर्ग फेसबुक के खिलाफ फेसबुक पर क्या कार्रवाई अंजाम देते हैं। आइए देखते हैं कानून मंत्री क्या कह रहे हैं दोस्तों, देखिए please.
They use and abuse every system available to influence elections.
तो श्री रविशंकर प्रसाद जी को सुना दोस्तों आपने। अब इसकी सफाई में कांग्रेस ने भी BJP पर आरोप लगाया है। कांग्रेस के प्रवक्ता श्री सुरजेवाला जी ने कहा है कि दो हज़ार दस में BJP और जेडीयू ने cambridge analitika company की सेवाएं ली। देखिए सुरजेवाला जी का बयान, वो क्या कहते हैं, आइए देखते हैं।
इस cambridge analitika को इस्तेमाल किया। दिल्ली विधानसभा के चुनाव में भी BJP के द्वारा इस ओबीआई कंपनी को इस्तेमाल किया गया।
दोस्तों, पार्टियों के इस आरोप प्रत्यारोपों से जनता असमंजस और अनिर्णय की स्थिति में होगी दोस्तों। और सबसे बड़ी बात और मुख्य बात, कांग्रेस अध्यक्ष राजीव गांधी जी पर यदि यह आरोप सच निकलता है, सत्य साबित होता है, तो इसका बहुत बुरा प्रभाव दो हज़ार उन्नीस की लोकसभा सीटों पर होने वाले चुनावों पर पड़ेगा दोस्तों। और राहुल गांधी जी सबसे बड़े झूठे झूठे मिथ्यक नेता साबित हो सकते हैं दोस्तों। अब जनता ही दो हज़ार उन्नीस में डिसीजन और निर्णय करेगी और पनिशमेंट दे देगी दोस्तों। लेकिन हम अब, अब हम तो यही कहेंगे दोस्तों कि निर्णय और फैसला आने दीजिए, जनता का निर्णय और फैसला। What and watch and wait, wait and watch की सिचुएशन है दोस्तों। और फिर पनिशमेंट जनता का जो है, कौन सी पार्टी को सजा देती है और कौन सी पार्टी को वह अपना नेता चुनती है। तो बाहरी fixing तो कहाँ कहाँ नहीं गई। ई वी एम के बाद अब Cricket के पहले Cricket में, फिर ई वी एम मशीन में, और अब मीडिया पर भी आ गई है fixing, वह भी Facebook पर। तो क्या ये अब फिर आएगी यूट्यूब पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर? भाई वाह, भाई वाह, fixing fixing तेरे मायने अलग हैं। तो thank you दोस्तों, thank you very much, thank you.